चलो आज Time Table के बारे में डिस्कस करते हैं। बच्चे पूछते रहते थे कि सर हम कितने घंटे क्या पढ़ें, कौन सा सब्जेक्ट को कैसे टाइम दें। तो मैं आपको एक ब्रीफ इंट्रो देता हूं पहले कि कैसे अपने को कितने घंटे किस सब्जेक्ट में देने हैं। जैसे अपन फिजिक्स की बात करें तो अपने को डेली कम से कम तीन घंटे फिजिक्स में देने हैं, थ्री आवर्स डेली, ठीक है ना। सिमिलरली अगर हम मैथ्स की प्रैक्टिस कर रहे हैं तो डेली हमको तीन घंटे मैथ्स की प्रैक्टिस करनी है। ऐसे ही केमिस्ट्री के अंदर, ये मैं आईआईटी के बच्चों के लिए बता रहा हूं पहले, केमिस्ट्री के अंदर हमको चार घंटे डेली पढ़ना है। अब केमिस्ट्री के अंदर एक और काम कर सकते हो आप कि जैसे हमारे पास फिजिकल है, ऑर्गेनिक है, इनऑर्गेनिक है, तो जैसे आपको फिजिकल मान लीजिए डेढ़ घंटे पढ़ना है, ऑर्गेनिक मान लो डेढ़ घंटे पढ़ना है और इनऑर्गेनिक मान लो एक घंटे पढ़ना है। बच्चों का जनरली क्या होता है, फिजिकल, ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक में से कोई एक सब्जेक्ट बहुत अच्छा होता है। सपोज कीजिए आपकी इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री बहुत अच्छी है तो आपको एक ही घंटे पढ़ना है उसको, आपकी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री बहुत अच्छी है तो एक ही घंटा पढ़ना है। यानी अपने को जो वीकर सब्जेक्ट है ना हमारा, उस पर हमको ज्यादा टाइम देना है। तो चार घंटे को आप इंटरचेंज कर सकते हो as per your strength and weakness, ठीक है। मैथ्स और फिजिक्स में आपको तीन तीन घंटे देने हैं, यानी टोटल जो पढ़ाई है ना वो डेली आपकी मिनिमम दस घंटे की होनी चाहिए। हो सकता है आप में से कुछ बच्चे सोच रहे हो सर डेली में दस घंटे कैसे पढ़ूंगा। अगर आप सात घंटे पढ़ रहे हो तो इन रेशियो में इसको डिवाइड करो, फिर धीरे धीरे आठ पे आओ, नौ पे आओ, दस पे आओ, यहां तक अपने को मिनिमम पहुंचना है। अच्छा, ये जो तीन तीन घंटे हैं इसमें भी आप थोड़ा सा इंटरचेंज कर सकते हो, इसको साढ़े तीन, ढाई, ढाई, साढ़े तीन ऐसा कर सकते हो। जैसे मान लो आईआईटी में जल्दी मैथ्स बहुत टफ है तो आप इसको साढ़े तीन घंटे कर लो, फिजिक्स को आप ढाई घंटे कर लो, वो आधे घंटे का वेरिएशन कर सकते हो। लेकिन आपको स्टॉप वॉच लगा के पढ़ना है कि यार मेरी घड़ी आपने ऑन की स्टॉप वॉच, ये फिजिक्स के लिए नोट करना है साथ में कि आज मेरा फिजिक्स का एक घंटा हो गया। इनफैक्ट मैं तो कहूंगा आप एक छोटी सी स्लिप बना लो और उसमें ऐसे आप लिख लो कि ये हमारा फिजिक्स है, उसमें हमें ये one hour one hour one hour ऐसे पढ़ना है ना। सिमिलरली हमारा जैसे ये मैथ्स है तो मैथ्स में भी क्या करना है हमको ऐसे one hour one hour one hour. भाई जनरली क्या है कि एक घंटे के पढ़ने के बाद आपको दो चार मिनट वॉक करना चाहिए ताकि आपका माइंड फ्रेश हो, फिर आप नए तरीके से अच्छे सोच पाओ। आप एक स्लिप बना लो और डेट लगा लो कि आज की मेरी ये डेट है, और जैसे ही आपका एक घंटा पूरा हो जाए आप उसको क्रॉस कर लो कि मेरा ये फिजिक्स का एक घंटा पूरा हुआ, फिर नेक्स्ट एक घंटा क्रॉस हो जाए ये क्रॉस करो, इस टाइप से। तो आपके अंदर है ना, दिमाग के अंदर सबकॉन्शियस माइंड में ही रहेगा कि यार चलो दो घंटे हो गए, एक बाकी है, फिजिक्स के तीन हो गए, इसके तीन बाकी है। और वो जब हम कट करेंगे ना एक घंटे को, तो एक कॉन्फिडेंस आएगा खुद के अंदर कि चलो यार ये काम मेरा पूरा हुआ, ठीक है। दूसरी बात, सब्जेक्ट कैसे करना है, आपको सिलेबस जो है ना, सिलेबस का प्रिंट आउट लेना है कि हम आईआईटी नीट की तैयारी कर रहे हैं तो जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उस सिलेबस का प्रिंट आउट लो, उसको अपने रूम में पेस्ट करो। आपको पता होना चाहिए कि हमारा सिलेबस क्या क्या है और उसके अकॉर्डिंग फिजिक्स, जैसे फिजिक्स में जनरली इलेवंथ क्लास की फिजिक्स थोड़ी टफ है, मैकेनिक्स वगैरह टफ है, तो आपको स्टार्ट वहीं से करना है, है ना। इजी वाले से स्टार्ट नहीं करना, टफ वाले से स्टार्ट करना है, क्योंकि उसमें कॉन्फिडेंस आ गया तो फिर बाकियों में हम कर ही लेंगे अच्छे से।
तो पहले आप इलेवेंथ वाले पे फोकस करो, क्योंकि इलेवेंथ के जो टॉपिक्स हैं उसकी प्रैक्टिस थोड़ी कम हो रखी होती है। ट्वेल्थ के टॉपिक्स में क्या है, हम ट्वेल्थ का पढ़ रहे होते हैं, फिर बोर्ड का भी पढ़ते हैं, तो जनरली ट्वेल्थ सारे बच्चों की बहुत अच्छी होती है और इलेवेंथ में अपने को ज्यादा एफर्ट डालना है, तो स्टार्ट विद इलेवेंथ, ठीक है ना। और ये जो दस घंटे है ना, इसको आप बढ़ा भी सकते हो। आपको लग रहा है कि नहीं यार मैं ग्यारह बारह कर सकता हूँ, आप ग्यारह बारह भी जा सकते हो, लेकिन हमको एवरेज दस घंटे लेना है। यानी पूरे महीने का अगर हम एवरेज निकालेंगे तो हमारा तीन घंटे फिजिक्स, तीन घंटे मैथ्स और चार घंटे केमिस्ट्री, यानी ये दस घंटे पूरे हो जाने चाहिए। मैंने केमिस्ट्री को थोड़ा ज्यादा इसलिए दिया कि थोड़ा स्कोरिंग भी है, और अगर इसमें सारी चीजें अपनी क्लियर होगी तो एग्जाम में हम जनरली पहले अटेम्प्ट करते हैं, और पहले अटेम्प्ट करेंगे तो हमारा तीन घंटे का एग्जाम है, उसमें पैंतालीस मिनट में हमने केमिस्ट्री कर ली तो सवा दो घंटे पीछे बचते हैं। उस सवा दो घंटे में हम मैथ्स फिजिक्स को अच्छे से टाइम दे पाएंगे, इसलिए मैंने थोड़ा सा केमिस्ट्री का टाइम यहाँ पे बढ़ा दिया है। अच्छा, इसमें जरूरी नहीं कि आपको एक स्ट्रेच में पढ़ना है कि पूरी फिजिक्स ही फिजिक्स। जैसे मेरे एक प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको टिप्स बताया था कि साइंटिफिक स्टडी क्या कहती है कि भाई आपने एक घंटा फिजिक्स पढ़ा, आप चेंज कर सकते हो, आप एक घंटा मैथ्स पे आ जाओ, है ना, फिर आप एक घंटा फिर फिजिक्स पढ़ा, आप एक घंटा मैथ्स पे आ जाओ, इस टाइप से कर सकते हो। और अगर मान लीजिए कोई टॉपिक ही ऐसा है कि जो तीन घंटे में पूरा किया जा सकता है, तो फिर आप उसको एज ए स्ट्रेच ले लो। मतलब आपको वेराइटी की पढ़ाई करनी है, आपको एक मतलब पैटर्न नहीं बनाना, फिक्स नहीं करना है कि रोज मैं तो तीन घंटे कंटिन्यूस मैथ्स पढ़ता हूं, फिर मैं तीन घंटे फिजिक्स पढ़ता हूं, तो हमारी बॉडी और माइंड उस तरीके से प्रिपेयर हो जाता है। जबकि हमको क्या करना है, डाइवर्सिटी लानी है, तो हमको डिफरेंट कॉम्बिनेशंस बनाने हैं। तो इन आवर के कॉम्बिनेशन बनाने से एग्जाम में जब हम स्विच ओवर करेंगे कि हम फिजिक्स से मैथ्स जा रहे हैं, केमिस्ट्री से मैथ्स जा रहे हैं, तो हम इजीली जा पाएंगे, क्योंकि हमको नॉर्मल लगेगा, क्योंकि हमारी वो डिफरेंट इंटेंसिटी पे करने की हमारी आदत है। हम ये भी कर सकते हैं कि जैसे हम तीन घंटे मैथ्स पढ़ रहे हैं, है ना, तीन घंटे मैथ्स पढ़ रहे हैं, तो आप ये भी कर सकते हो कुछ क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव हैं तो आपने उसको वर्बली कर लिया, कुछ जो टफ लग रहे हैं वो आपको पूरा आपने सॉल्व किया, मिक्स अप्रोच से कर सकते हो, लेकिन फोकस हमारा एक्यूरेसी पे होना चाहिए। इस टेन आवर के अंदर ये हमारा टारगेट नहीं होना चाहिए कि आज मैंने सौ क्वेश्चन किए कल डेढ़ सौ करूंगा दस घंटे, नंबर्स पे हम जा रहे हैं। एक्यूरेसी जो है ना वो इंपॉर्टेंट है कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, जो क्वेश्चन करें वो करेक्ट होना चाहिए, अदरवाइज उस क्वेश्चन का इतना हमको बेनिफिट नहीं मिलेगा। प्लस दस घंटे में एक और चीज है कि हम सुबह जल्दी उठ के करें या शाम को करें। भाई बहुत सारे बच्चे सुबह कंफर्टेबल हैं तो मॉर्निंग में उठ के कर सकते हैं, कई बच्चे लेट नाइट पढ़ने में कंफर्टेबल है वो लेट नाइट पढ़ सकते हैं, लेकिन आप वॉच के साथ पढ़ो। क्या होता है कि जब हम पढ़ते हैं ना तो पढ़ते वक्त जब हम घूमने जाते हैं तो हमें पता नहीं चलता दो घंटे बीत गए या टीवी देखने में दो घंटे बीत गए, और पढ़ाई के वक्त हमें लगता है आधा घंटा हो गया। तो आप वॉच यूज करो कि यार मेरी ये वॉच है, एक घंटे पढ़ूंगा, और आप उसका स्टॉप वॉच स्टार्ट करो, और मोबाइल में आजकल तो मोबाइल में आती है, मोबाइल में ऑन कर लो और आप मोबाइल को उल्टा रख लो और आप एक घंटा आप पढ़ो और फिर एक घंटे बाद देख लो। वो आपको धीरे धीरे प्रैक्टिस से आपका एक घंटे बाद ही मोबाइल टर्न होगा। शुरू में तो हो सकता है आधे घंटे बाद ही देखने लगो, पैंतीस मिनट चालीस मिनट देखने लगो, वो हैबिट अपने को बनाने से बनेगी। तो अपने को स्टिक रहना है, डिसिप्लिन में रहना है एकदम कि नहीं यार मैं तो एक घंटा फिजिक्स करके ही उठूंगा। जितना खुद के अंदर डिसिप्लिन लाओगे ना आप, उतना ही आपका बढ़िया परफॉर्मेंस आएगा, उतना बढ़िया आपका टाइम टेबल बनेगा। मैं आपको एक फेमस जो अपना फास्टेस्ट रनर ऑफ वर्ल्ड जो है, उन्होंने एक बहुत बढ़िया बात की थी, स्प्रिंट जो लगाते हैं ना, उसैन बोल्ट, उसने कहा था कि जब मैं अपना टाइम टेबल बनाता हूं ना, जब रेस का टाइम टेबल बनाता हूं तो मैं अपने बेस्ट एफर्ट देता हूं, कब? ट्रेनिंग में। लेकिन जिस दिन मेरा रेस डे होता है उस दिन मैं एंजॉय करता हूं। तो हमारा जो टाइम टेबल बना है वो दस घंटे का इसलिए बना है कि हम अपनी ट्रेनिंग के अंदर, हमारी प्रिपरेशन के अंदर हम अपने बेस्ट एफर्ट दें, खुद को पूरा एकदम झोंक दें अच्छे से। जिस दिन एग्जाम होगा उस दिन हम कंफर्टेबल रहेंगे, एकदम मस्ती में रहेंगे कि आज तो मेरा दिन है, आज मैं बढ़िया से करूंगा। वो दिन कब आएगा? जब अपन दस घंटे इस तरीके से पढ़ेंगे। फोकस इलेवन से स्टार्ट करेंगे, ट्वेल्थ तक जाएंगे, कोई भी टॉपिक छोड़ना नहीं है, कोई भी सब्जेक्ट छोड़ना नहीं है। कई बार बच्चे जैसे स्पेशली I I T के बच्चे जो हैं वो फिजिक्स और मैथ्स में ज़्यादा कंफर्टेबल फील करते हैं, वो सोचते हैं कि केमिस्ट्री में यार डायरेक्ट याद करने वाले होते हैं, ऐसा होता है। JEE का पेपर देखोगे तो याद करने वाली चीज़ें बहुत स्टैंडर्ड आती है, वो एकदम एप्लीकेशन पार्ट आता है उसका, यानी जिसकी प्रैक्टिस होगी, जिसके कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे, जिसने बढ़िया से किया होगा वही उस क्वेश्चन को कर पाएगा। तो आपको सारे सब्जेक्ट पे फोकस करना है। हम प्रेडिक्ट नहीं कर सकते कि iitbombay पेपर बना रहा है या चेन्नई बना रहा है या गुवाहाटी बना रहा है, कौन कैसा पेपर बनाएगा वो कोई प्रेडिक्ट नहीं कर सकता, ठीक है ना। इसलिए आपको सारे सब्जेक्ट पे इक्वल फोकस करना है। बहुत सारी मार्केट में रूमर चलते हैं, बहुत सारे लोग बोलते रहते हैं कि इस बार ये iit बना रहा है तो फिजिक्स टफ आएगा, वो iit बना रहा है केमिस्ट्री टफ आएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। एग्जाम पेपर आने के बाद ही पता चलता है कि पेपर कैसा आएगा। तो आपको तीनों सब्जेक्ट पे इक्वल फोकस करना है। हो सकता है कि इसका आउटपुट ज्यादा आए, इसका आउटपुट कम आए, कोई मायने नहीं रखता है ना। कुछ टॉपिक ऐसे भी होंगे जो आपके बहुत स्ट्रांग होंगे, वो आपका कम टाइम लेंगे, कुछ टॉपिक बहुत वीक होंगे, वो आपका ज्यादा टाइम लेंगे। ओवरऑल एवरेज आपका अच्छे से एडजस्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से दस घंटे की रेगुलर आपको प्रैक्टिस करनी है। एक और काम कर सकते हो, जैसे ये कट कर रहे हो ना एक एक घंटे, वैसा आप सिलेबस में भी करो। जब आप सिलेबस लिखोगे तो आप अपना सिलेबस जो उसके दो प्रिंट आउट बनाना सिलेबस के, भाई आपको पता है कि भाई ये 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 टॉप ये सब टॉपिक्स जो हैं ये मेरे सिलेबस के अंदर है। तो जब आप करते जाओ तो आप उसको टिक भी करते जाओ साथ सिलेबस में। देखो आप कि यार चलो आज मेरा फिजिक्स में ये टॉपिक पूरा हुआ, मेरा ये टॉपिक पूरा हुआ, मेरा केमिस्ट्री में ये पूरा हुआ, उनको टिक करते जाओ, है ना। धीरे धीरे उसको ब्लू करते जाओ, ब्लू, है ना। और ब्लू जितना वो ब्लू कलर बढ़ता जाए ना, जो प्रिंट आउट आपने चिपका रखा है दीवार के ऊपर, जितना वो ब्लू बढ़ रहा है, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि हम बढ़िया तैयारी पे जा रहे हैं। वो आपको कॉन्फिडेंस देगा, वो आपको एकदम मोटिवेट करेगा कि यार चलो इतना ब्लू हुआ, अब और ब्लू करना है, और ब्लू करना है। और एक दिन ऐसा आएगा कि वो सारे पेज जो हैं सिलेबस के पूरे के पूरे ब्लू हो जाने चाहिए। तो जितने ब्लू होंगे उतना हम बढ़िया करेंगे, ठीक है। और कोई आपको डाउट है और किसी चीज़ पे आपको लगता है कि वीडियो बनाना चाहिए मुझे, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और मेरे जो एक्सपीरियंस से जो मैंने आपको बताया ये बहुत यूजफुल चीज़ें हैं, आपको बहुत help मिलेगी। अच्छे से मेहनत करना है और डेफिनेटली रिजल्ट भी हमें बहुत अच्छा लेके आना है और अपने परिवार का, अपने समाज का, अपने देश का नाम रोशन करना है। काम ऐसा करो कि पहचान बन जाए, कदम इस तरह चलो कि निशान बन जाए, और जिंदगी इस तरह जियो कि मिसाल बन जाए।